प्यारे बच्चों, आठवीं कक्षा के गणित के पाँचवें चैप्टर आंकड़ों का प्रबंधन के छठे लेक्चर में आपका स्वागत है। इससे पहले पाँचवें लेक्चर में हमने प्रश्नावली पाँच दशमलव दो के क्वेश्चन नंबर एक से तीन हल कर लिए थे और आज के लेक्चर में हम इसी एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 4 और क्वेश्चन नंबर 5 इन दोनों को सोल्व करेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं। अब आइए सबसे पहले इस एक्सरसाइज का फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर आपको एक पाई चार्ट दे रखा है। सबसे पहले आपको ये बताया है कि ये पाई चार्ट जो है किन आंकड़ों पर आधारित है और फिर इसी पाई चार्ट पर आधारित हमें ये नीचे तीन प्रश्न पूछे गए हैं, इन प्रश्नों के उत्तर हमें देना है। तो साथ में कुछ हिंट भी दिए हुए हैं। तो आइए इसको पढ़ते हैं। क्वेश्चन को कहता है संलग्न पाई चार्ट, इस पाई चार्ट की बात कर रहा है। इस संलग्न पाई चार्ट एक विद्यार्थी द्वारा किसी परीक्षा में Hindi, अंग्रेजी, गणित, सामाजिक विज्ञान और विज्ञान में प्राप्त किए गए अंकों को दर्शाता है। यदि उस विद्यार्थी द्वारा प्राप्त किए गए कुल अंक 540 थे तो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर कहता है कि किस विषय में उस विद्यार्थी ने 105 अंक प्राप्त किए। दूसरा क्वेश्चन है कि उस विद्यार्थी ने गणित में Hindi से कितने अधिक अंक प्राप्त किए। और लास्ट क्वेश्चन क्या है कि जांच कीजिए कि क्या सामाजिक विज्ञान और गणित में प्राप्त किए गए अंकों का योग विज्ञान और Hindi में प्राप्त किए गए अंकों के योग से अधिक है। तो यहाँ पर सबसे पहले फर्स्ट पार्ट को हम सोल्व करते हैं। यहाँ पर पूछा किस विषय में उस विद्यार्थी ने 105 अंक प्राप्त किए। तो देखिए कुल कितने अंक प्राप्त किए, 540। 540 के लिए यहाँ पर कोण कितने डिग्री का है, पूरा का पूरा देखें तो 360 डिग्री का कोण है। तो हम ये कहते हैं कि अगर 540 अंक प्राप्त किए हैं तो कोण कितने डिग्री का है, 360 डिग्री का। जैसे एक पूरा जो कोण है वो 360 डिग्री का बनता है ना। तो हम ये चेक करेंगे कि 540 के लिए तो कोण बनता है 360 डिग्री का और 105 के लिए कोण कितने डिग्री का बनेगा, उसी हिसाब से हम यहाँ से विषय सेलेक्ट कर लेंगे कि किस विषय में 105 अंक प्राप्त किए हैं। तो हम ये कहते हैं कि 540 अंकों के लिए केंद्रीय कोण, केंद्रीय कोण जो है वो कितना होगा, वो होगा 360 डिग्री। ठीक, एक अंक के लिए, एक अंक के लिए केंद्रीय कोण होगा ये 360 यहीं आ जाएगा, वटे में 540।
ठीक। और 105 अंकों के लिए, 105 अंकों के लिए केंद्रीय कोण, केंद्रीय कोण क्या होगा? ये तीन सौ साठ बटे पाँच सौ चालीस, तीन सौ साठ डिग्री बटे पाँच सौ चालीस गुणा में कितना करना, एक सौ पाँच, ठीक। तो देखिए अब इसको अगर हम कट करेंगे तो ज़ीरो से तो ज़ीरो कट हो गया। अब ये दोनों अठारह के पहाड़े में आते हैं तो अठारह दूनी छत्तीस और अठारह तीय चौवन और तीन से एक सौ पाँच कट जाएगा, तीन एकम तीन, तीन तीन नौ और तीन पाँच पंद्रह, पैंतीस दूनी सत्तर डिग्री जो है केंद्रीय कोण है। अब सत्तर डिग्री केंद्रीय कोण किसके लिए, Hindi के लिए है। तो हम ये कहेंगे कि सत्तर डिग्री कोण Hindi विषय के लिए है, इसलिए Hindi विषय में उस विद्यार्थी ने एक सौ पाँच अंक प्राप्त किए हैं। इसलिए Hindi विषय में, इसलिए Hindi विषय में, Hindi विषय में उस विद्यार्थी ने एक सौ पाँच अंक प्राप्त किए, ठीक। अब सेकंड कि उस विद्यार्थी ने गणित में Hindi से कितने अधिक अंक प्राप्त किए। तो पहले हम ये देखेंगे कि गणित में कितने अंक प्राप्त किए, फिर Hindi में देखेंगे कितने अंक प्राप्त किए, ठीक है, फिर उनका डिफरेंस ले लेंगे, अंतर ले लेंगे। तो जैसे मैंने बताया कि एक तरीका तो ये है कि पहले हम क्या करें, गणित में प्राप्त अंक निकाल लें, फिर Hindi में प्राप्त अंक निकाल लें और फिर इनका अंतर ले लें। और दूसरा एक आसान तरीका भी हम अप्लाई कर सकते हैं कि पहले इन दोनों का केंद्रीय कोण देखो। गणित के लिए केंद्रीय कोण कितना है, नब्बे डिग्री का है, और Hindi के लिए केंद्रीय कोण कितना है, सत्तर डिग्री का। यहाँ केंद्रीय कोणों का अंतर देख लो, अंतर बीस डिग्री का है। तो हम ये कहते हैं कि तीन सौ साठ डिग्री के लिए टोटल कितने अंक हैं, पाँच सौ चालीस अंक है, ठीक है। और बीस डिग्री के लिए कितने अंक है वो देख लेंगे, क्योंकि यहाँ केंद्रीय कोणों का अंतर बीस डिग्री है ना, उसी के अकॉर्डिंग क्या होगा, प्राप्त अंकों का अंतर होगा, तो ये काफ़ी छोटा पड़ेगा। तो यहाँ पर गणित और Hindi के केंद्रीय कोणों का अंतर, गणित और Hindi के केंद्रीय कोणों का अंतर, गणित और Hindi के केंद्रीय कोणों का अंतर।
ये होगा नब्बे माइनस सत्तर, नब्बे डिग्री माइनस सत्तर डिग्री बराबर बीस डिग्री। ठीक, अब देखिए कि हम कहेंगे कि तीन सौ साठ डिग्री के लिए अंक कितना है, पाँच सौ चालीस, क्योंकि पूरा केंद्रीय कोण तीन सौ साठ डिग्री का है और कुल प्राप्त अंक भी कितने हैं, पाँच सौ चालीस है। एक डिग्री के लिए अंक कितना होगा, पाँच सौ चालीस, सॉरी ये पाँच सौ चालीस डिग्री नहीं, पाँच सौ चालीस ही है, वटे में तीन सौ साठ डिग्री। ठीक, और अंतर कितना, बीस का, तो बीस डिग्री के लिए प्राप्त अंक कितना होगा, पाँच सौ चालीस बटे तीन सौ साठ गुणा में बीस डिग्री, तीन सौ साठ डिग्री गुणा में बीस डिग्री। तो अब देखिए जीरो से जीरो कट हो जाएगा, दो एक दो अठारह दूनी छत्तीस और अठारह तीय चौवन, तीस आ गया। तो दोनों विषयों के प्राप्त अंकों में अंतर कितना होगा, तीस का होगा। ठीक, तो गणित में Hindi से कितने अधिक अंक हैं, तो हम लिखेंगे गणित में Hindi से तीस अंक अधिक है। गणित में Hindi से तीस अंक अधिक है। ठीक, अब आगे थर्ड पार्ट देखिए, यहाँ पर कहता कि जांच कीजिए कि क्या सामाजिक विज्ञान और गणित में प्राप्त किए गए अंकों का योग विज्ञान और Hindi में प्राप्त किए गए अंकों के योग से अधिक है। यानी आपको कंपेयर करना है कि सामाजिक विज्ञान और गणित, यानी ये दोनों, ठीक, गणित और सामाजिक अध्ययन, इन दोनों का टोटल और Hindi और विज्ञान का टोटल। ठीक, तो अब देखिए आपको सारे विषयों में अलग-अलग प्राप्त अंक ज्ञात करने की ज़रूरत नहीं है, हम सिर्फ केंद्रीय कोणों को की तुलना करके जो है ये बता सकते हैं कि किन दोनों में जो प्राप्त अंक है वो अधिक है। तो गणित और सामाजिक अध्ययन दोनों के केंद्रीय कोणों का योग क्या होगा, गणित और सामाजिक विज्ञान कह लीजिए, अध्ययन कह लीजिए, सामाजिक विज्ञान के केंद्रीय कोणों का योग, केंद्रीय कोणों का योग क्या होगा? गणित में तो हो गए नब्बे डिग्री और सामाजिक अध्ययन में हो गए पैंसठ डिग्री, तो कुल मिला के ये हो गया एक सौ पचपन डिग्री। ठीक, अब दूसरा जोड़ा क्या है, Hindi और विज्ञान का, तो इसी तरह से हम इसका लिख लेंगे, Hindi और विज्ञान के केंद्रीय कोणों का योग, केंद्रीय कोणों का योग क्या होगा भाई, सत्तर प्लस अस्सी, सत्तर डिग्री प्लस अस्सी डिग्री, ये हो गया एक सौ पचास डिग्री। अब हम देखते हैं कि एक सौ पचपन डिग्री जो है, एक सौ पचपन डिग्री इज ग्रेटर देन एक सौ पचास डिग्री। ठीक, यानी गणित और सामाजिक विज्ञान के केंद्रीय कोणों का योग Hindi और विज्ञान के केंद्रीय कोणों से अधिक है। अगर केंद्रीय कोणों का योग अधिक हो गया तो प्राप्त अंक भी अधिक होंगे। ठीक, तो यहाँ पर आपने सिंपल भाषा में लिखना है। तो देखिए अब इसका आंसर हम बिल्कुल सिंपल भाषा में ऐसे लिख सकते हैं, क्योंकि गणित और सामाजिक विज्ञान के केंद्रीय कोणों का योग Hindi और विज्ञान के केंद्रीय कोणों के योग से अधिक है। ठीक है, ये वाला योग इससे अधिक है, इसलिए गणित और सामाजिक विज्ञान में प्राप्त किए गए अंकों का योग विज्ञान और Hindi में प्राप्त किए गए अंकों के योग से अधिक है। ठीक, अब आगे इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन देखिए। यहाँ पर हमें जो डाटा दिए गए हैं वो कहता है कि किसी छात्रावास में विभिन्न भाषाएं बोलने वाले विद्यार्थियों की संख्या नीचे दी गई है, इन आंकड़ों का एक पाई चार्ट प्रदर्शित कीजिए। तो यहाँ पर देखिए कि Hindi भाषा बोलने वाले चालीस स्टूडेंट हैं, अंग्रेजी भाषा बोलने वाले बारह, मराठी वाले नौ, तमिल भाषा बोलने वाले सात और बंगाली बोलने वाले चार स्टूडेंट हैं और कुल बहत्तर स्टूडेंट हैं। तो इनके लिए हमें एक पाई चार्ट बनाना है। पाई चार्ट बनाने के लिए पहले आपको एक सारणी तैयार करनी होती है, जिसमें पहले दो कॉलम तो दी गई स्टेटमेंट से ही लेने होते हैं और ये मैंने समय बचाने के लिए पहले से लिख दिए हैं। फिर अगला आपको कॉलम जो बनाना है वो क्या है, संपूर्ण का भाग और देन केंद्रीय कोण। ये दो कॉलम आपको और एक्स्ट्रा बनाने हैं। संपूर्ण का भाग बनाना बिल्कुल आसान है। यहाँ जैसे Hindi के लिए संपूर्ण का भाग देखेंगे कि चालीस बटे में योग बहत्तर। ठीक, इसी तरह से अंग्रेजी का बारह बटे बहत्तर, मराठी का नौ बटे बहत्तर, तमिल का सात बटे बहत्तर और बंगाली का चार बटे बहत्तर हो जाएगा। ठीक, और यहाँ पर अब देखिए ये कट हो सकता तो काट दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये मुझे लगता है आठ पे कट जाएगा, आठ पाँच चालीस और आठ नीमे बहत्तर, पाँच बटे नौ आ जाएगा। ठीक, अब जैसे Hindi के लिए संपूर्ण का भाग निकाला, इसी तरह से अंग्रेजी के लिए संपूर्ण का भाग क्या हो जाएगा। अंग्रेजी में विद्यार्थियों की संख्या है बारह और कुल है बहत्तर, तो बारह एक बारह, बारह छः बहत्तर, तो ये आ जाएगा एक बटे छः। ठीक, इसी तरह से मराठी के लिए निकाल लेते हैं नौ बटे बहत्तर। ठीक, नौ एकम नौ, नौ आठे बहत्तर, ये आ जाएगा एक बटे आठ। ठीक, तमिल के लिए सात बटे बहत्तर, ठीक है, तमिल के लिए सात बटे बहत्तर। ठीक है, सात और बहत्तर आपस में नहीं कटते, इसको ऐसे कैसे पड़े रहने देते हैं। और बंगाली के लिए चार बटे बहत्तर, ठीक, चार एकम चार और अठारह सौ के बहत्तर, एक बटे अठारह आ जाएगा। अब केंद्रीय कोण ज्ञात करना बिल्कुल सिंपल है, संपूर्ण का भाग निकालने के बाद उसको 360 डिग्री से गुणा कर दें, तो ये केंद्रीय कोण इसका हो जाएगा पाँच बटे नौ गुणा में तीन सौ साठ डिग्री। ठीक, नौ एक नौ, नौ चौके छत्तीस और एक जीरो है तो चालीस पाँच दो सौ डिग्री यहाँ पर इसका केंद्रीय कोण आ जाएगा। ठीक, और इसी तरह से एक बटे छः गुणा में केंद्रीय कोण किसी का भी ज्ञात करना हो, गुणा में तीन सौ साठ डिग्री करना है, छः एक छः, छः छः छत्तीस, ठीक, ये आ जाएगा साठ डिग्री। इसी तरह से एक बटे आठ गुणा में तीन सौ साठ, ठीक, तो आठ चौके बत्तीस और छत्तीस में बत्तीस चार, आठ पाँच चालीस, ये आ जाएगा पैंतालीस डिग्री। और इसी तरह से जो है सात बटे बहत्तर के लिए सात बटे बहत्तर गुणा में तीन सौ साठ डिग्री, तो बहत्तर सात पाँच पैंतीस, बहत्तर पाँच तीन सौ साठ होते हैं, तो ये सात पाँच पैंतीस डिग्री का कोण यहाँ पर बनेगा। और लास्ट है एक बटे अठारह और गुणा में वही तीन सौ साठ डिग्री, तो अठारह दूनी छत्तीस, एक जीरो इसकी लग जाएगी, बीस डिग्री का कोण यहाँ पर बनेगा। ठीक।
अब देखिए कि ये सारणी तैयार होने के बाद हमारा एक आसान सा काम रह गया। क्या, अब हमें सिर्फ पाई चार्ट ड्रा करना है। पाई चार्ट ड्रा करने के लिए जितनी हमारे पास जगह है उसके अकॉर्डिंग एक हम वृत्त बनाएंगे। ठीक, फिर वृत्त के केंद्र से लेकर के वृत्त की परिधि तक एक लाइन हम ड्रा करेंगे, यानी एक त्रिज्या हम इसकी बनाएंगे। वो कहीं भी बना सकते हो आप, ऐसे ऐसे कहीं भी बनाओ। अब देखिए कि पहला जो कोण है वो कितने डिग्री का बनाना है, 200 डिग्री का बनाना है। तो हम क्या करेंगे कि अपना चांदा उठाएंगे, चांदे का जो सेंटर है वो यहाँ पर रखेंगे, वृत्त के केंद्र पर रखेंगे। ठीक, चांदे का ये जो बिंदु है आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, थोड़ा सा अगर यहाँ पर कोण दिखाई नहीं दे रहे हैं तो मैं चांदे को बड़ा कर देता हूँ थोड़ा, ये लो जी। ठीक, अब पहला कोण जो है वो 200 डिग्री का बनाना है। तो यहाँ पर ये वाला पॉइंट वृत्त के केंद्र पर रखने के बाद आपने लाइन जो इधर ली है तो ये वाले स्केल पढ़ेंगे। 200 डिग्री देखिए कहाँ आया है, 200 डिग्री। यहाँ पर तो डी हमारी 180 की है ना, तो एक बार हम इसको टेम्परेरीली 180 पर एक लाइन लगा देंगे। ठीक है, 180 डिग्री पर यहाँ पर हमने एक पॉइंट लगा दिया इसका। ठीक, बनाना कितने का है, 200 डिग्री का। तो अब यहाँ पर आपने ये याद रखना है कि ये कितने डिग्री का है, 180 डिग्री का। और 180 डिग्री के बाद जो है हम हमारे चांदे को घुमाएंगे और यहाँ पर लेके आएंगे। 180 प्लस में 20 और करना है तब जाके 200 बनेगा। ठीक है, 180 प्लस 20, तो 180 तो यहाँ तक हो ही गया। ये देखो जो इतना कोण है ना, यहाँ से यहाँ तक 180 तो हो गया। 180 में 20 और कर देंगे तो 200 हो जाएगा। तो केंद्र से लेकर के यहाँ 20 से होता हुआ ये लो जी। ठीक, अब ये जो पूरा कोण बना है ना यहाँ तक, यहाँ से ये जो पूरा कोण बना है ये कितने डिग्री का है, 200 डिग्री का कोण बनेगा। ठीक है, अब अगला कोण बनाना आपने 60 डिग्री का, तो चांदे को और घुमा लो भाई। ठीक, कितने डिग्री का, 60 डिग्री का। तो यहाँ से 10 20, ये रहा 60, केंद्र से लेकर के यहाँ तक ये 60 डिग्री का बना दो। आपने क्या करना है कि 60 डिग्री के सीधे में पॉइंट लगाना है, स्केल की हेल्प से सेंटर और इसको मिला देना है। ये कितने डिग्री का हो गया, 60 डिग्री का ना।
तो यहाँ पर पेंसिल प्रकार से इस तरह से हम चाप लगाएंगे और यहाँ पर लिख देंगे साठ डिग्री। ठीक, फिर चांदे को घुमाएंगे पैंतालीस डिग्री और यहाँ से ये लो जी पैंतालीस डिग्री का आपने बनाना है। ठीक है, अब ये चालीस और पचास के बीच में ये जो लाइन है पैंतालीस डिग्री की है, तो केंद्र से यहाँ से आपने पैंतालीस डिग्री बना देना है। ठीक, पैंतालीस के बाद में पैंतीस, इसको लिख दो, पैंतालीस नहीं याद नहीं रहेगा हमारा। ठीक है, तो ये पैंतालीस डिग्री है। ठीक, अब पैंतीस डिग्री और बीस डिग्री, अब यहीं से इसको घुमाते रहो और पैंतीस डिग्री और बनाना हमने। तो पैंतीस डिग्री कैसे बनाएंगे, केंद्र से लेकर के तीस और चालीस के बीच में ये रहा पैंतीस, ये लो जी, ओहो सीधी लाइन ले लेता हूँ, जीरो से ये लो जी पैंतीस डिग्री। ठीक, अब पैंतीस और ये है पचपन, बीच में कितना बच गया बीस डिग्री, और बचना भी कितना चाहिए बीस डिग्री। तो यहाँ पर ये बीस डिग्री बच गया ना, तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे बीस डिग्री लिख देंगे। और ये कितने डिग्री का बनाया था हमने, ये पैंतीस डिग्री का बनाया था, यहाँ पर हम पैंतीस डिग्री लिख देंगे। सारा काम होने के बाद हमने चांदे को रखा साइड में। ठीक, अब दो सौ डिग्री से संबंधित विषय क्या था हमारा, Hindi, यहाँ पर Hindi लिख दिया। ठीक, और साठ डिग्री वाला था अंग्रेजी, तो यहाँ पर हमने लिख दिया अंग्रेजी। ठीक, और पैंतालीस डिग्री वाला था हमारे पास, पैंतालीस डिग्री वाला था मराठी। ठीक, ये मराठी, उसके बाद ये तमिल, देन बीस डिग्री वाला है आपका बंगाली, बंगाली। ठीक है, और चाहो तो आप यहाँ पर विद्यार्थियों की संख्या भी लिख सकते हो, चालीस, बारह, नौ, सात और चार, जो भी है यहाँ पर आप लिख सकते हो। और इसके बीच में जो आप अलग अलग कलर करके इसको सजा भी सकते हो। तो इस तरह से हम आसानी से पाई चार्ट जो है तैयार कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा, और पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you, have a nice day.